तो हेलो बच्चों, अब करेंगे हम ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन और ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है बच्चों। देखिए बिल्कुल एग्जैक्टली ट्वेंटी थ्री के तरह ही है, ठीक है। तो ये दो फैक्टर्स आपको इस इक्वेशन के दिए हुए हैं, ठीक है। इस पॉलिनोमियल के दो इक्वेशन गिवन है, दो फैक्टर्स गिवन है मुझे, और मुझे बोल रहा है ए बी की वैल्यू निकालिए, और बाद में क्या कह रहा है, इसको फैक्टराइज भी कीजिए। जब आप ए बी की वैल्यू निकाल देंगे फिर इसको आप फैक्टराइज कीजिए, मतलब डिवाइड करिए, है ना। तो देखिए सबसे पहले मैं इसका केस लेता हूँ, x plus two equals to zero, है ना, x plus two equals to zero. तो बच्चों ये हो जाएगा x की वैल्यू कितनी हो जाएगी यहाँ से माइनस टू, और इसका केस देख लेता हूँ x minus three equals to zero, तो x का केस कितना हो जाएगा यहाँ पे थ्री। अब बच्चों एक काम करता हूँ, यहाँ पे पहले मैं x की वैल्यू टू रखता हूँ, ठीक है, वहाँ से एक इक्वेशन आएगी, फिर यहाँ पे इसी इक्वेशन में x की वैल्यू मैं थ्री रखता हूँ, यहाँ से एक इक्वेशन आएगी, उन दोनों को मैं क्या करूँगा, एलिमिनेशन से ए बी निकालूंगा, और फिर आगे क्या करते हैं वो मैं अभी आपको वीडियो में बताता हूँ। तो देखिए पहले मैं इसकी वैल्यू रखता हूँ, तो ऑब्वियस सी बात है इसका फैक्टर है तो <coughs> तो रिमाइंडर जीरो ही आएगा, तो जीरो इक्वल्स टू यहाँ पे इसकी वैल्यू रख देता हूँ माइनस टू का cube plus a minus two plus b. तो बच्चों ये हो जाएगा जीरो इक्वल्स टू ये हो जाएगा minus eight minus two a plus b. ये माइनस एट है बच्चों, ये इधर चल जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस एट, तो ये हो जाएगा eight equals to minus two a plus b. तो ये मेरी पहली इक्वेशन आई बच्चों, this is my equation one. अब यहाँ पे मैं इसकी वैल्यू रखता हूँ, ये इक्वेशन टू आ जाएगी। तो देखिए हो जाएगा x cube plus a x plus b equals to, अब यहाँ पे मैं इसको रखता हूँ, ठीक है, तो x की वैल्यू मैं यहाँ रखता हूँ तो ये हो जाएगा थ्री का cube plus a into three plus b equals to यहाँ पे ज़ीरो होगा, क्योंकि ये c का फैक्टर है, तो अगर मैं इस पे इस पे वैल्यू x की रखूँ तो ये ज़ीरो आने वाला रिमाइंडर है ना, तो रिमाइंडर कितना आ जाएगा ज़ीरो, तो ये हो जाएगा three nine nine three twenty seven plus three a plus b equals to zero. तो ये ट्वेंटी सेवन इधर आ जाएगा राइट में, तो ये माइनस में हो जाएगा, ये हो जाएगा three a plus b equals to minus twenty seven. This is my equation number two, ठीक है, ये first equation, this is my second equation. इससे मैं ए एंड बी की वैल्यू निकाल लेता हूँ। तो देखो इसको मैं नेक्स्ट पेज पे करने वाला हूँ, तो मैं यहाँ पे इसकी लिख लेता हूँ minus two a plus b equals to eight, और यहाँ पे ये है ये है three a plus b equals to minus twenty seven. तो देखिए बच्चों यहाँ पे पहले से बी भी है, तो मैं एक काम करता हूँ, एक को नेगेटिव कर देता हूँ, है ना, तो मैं इसको नेगेटिव कर देता हूँ, इस पूरी वाली इक्वेशन को नेगेटिव से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव, ये भी नेगेटिव, ये ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव हो जाएगा, ये पूरा कैंसिल आउट हो जाएगा, ये हो जाएगा फाइव ए, वो भी नेगेटिव का negative five a equals to ये हो जाएगा बच्चों कितना, ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन में एट ऐड करें तो कितना हो जाएगा, <clears throat> twenty seven, twenty eight, nine, thirty, thirty one, thirty two, thirty three, thirty four, thirty five, ये हो जाएगा बच्चों थर्टी फाइव पॉजिटिव का। तो ए हो जाएगा बच्चों मेरे पे negative thirty five upon five, ठीक है। तो ये फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स जा थर्टी फाइव, सेवन जा थर्टी फाइव, तो माइनस सेवन, ए की वैल्यू आ गई बच्चों मेरे पे माइनस सेवन। अब मैं यहाँ पे बी की वैल्यू भी नहीं रख लूँगा किसी में भी, तो ये हो जाएगा minus two A plus B equals to eight, ठीक है। तो putting a value in this equation, तो मुझे क्या मिलेगा, minus two into minus seven, A की वैल्यू माइनस सेवन है मैंने रख दी, plus B equals to eight, तो सेवन टू जा fourteen, minus minus plus, plus B equals to eight, तो ये बी हो जाएगा बच्चों एट माइनस फोर्टीन, तो बी की वैल्यू आ जाएगी four eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen, ये हो जाएगी बच्चों माइनस सिक्स। तो देखिए ए आई बच्चों मेरे पे क्या, ए आई मेरे पे माइनस सेवन और बी आई मेरे पे माइनस सिक्स, जो कि बहुत ही ईजी कर लिया मैंने, ए बी निकाल लिया। अब देखिए बोल रहा था क्या कि भाई जब आप ए बी निकाल लोगे तो इसको फैक्टराइज द गिवन एक्सप्रेशन, अब इसको फैक्टराइज भी करना था, तो देखिए अब मैं ए और बी की वैल्यू रख देता हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी थी बच्चों, माइनस सेवन, और बी की वैल्यू क्या थी बच्चों, माइनस सिक्स, राइट। हाँ, अब देखिए ये वैल्यू मैं इस पे पुट करता हूँ, तो देखिए एक्स का cube plus A x plus B, तो देखिए मैं वैल्यू पुट करता हूँ, एक्स का क्यूब प्लस ये हो जाएगा माइनस सेवन एक्स प्लस ये माइनस सिक्स, तो देखिए ये क्या हो रहा है बच्चों, ये हो जाएगा एक्स का cube minus seven x minus six, ठीक है। तो ये मेरे पे एक इक्वेशन आई। अब ये जो मेरे पे इक्वेशन आई, मैं आपको बता दूं इसके दो फैक्टर्स हैं, एक एक्स प्लस टू है और एक एक्स माइनस थ्री है, राइट। तो देखिए इसके दो फैक्टर्स हैं, इसके वैसे तीन फैक्टर होने थे, थ्री फैक्टर निकलने थे इसके। क्यों निकलने थे थ्री फैक्टर, क्योंकि देखो क्यूब है, तो इसके दो फैक्टर तो मुझे पहले से ही गिवन है, कौन कौन से, एक्स प्लस टू एक है, दूसरा है एक्स माइनस थ्री, और एक मुझे अभी पता नहीं है, ठीक है, वही तो मुझे निकालना है। तो मैं एक काम करता हूँ, देखिए बहुत ईजी है, मैं इसको या तो मैं, अ, एक्स माइनस थ्री से इसको डिवाइड कर देता हूँ, या तो एक्स प्लस टू से इसको डिवाइड कर दो, ठीक है। तो आप इसको करोगे तो एक क्वाड्रेटिक बनेगी, उसको सॉल्व कर लेना और नेक्स्ट वाला भी आ जाएगा। तो देखो इसको नेक्स्ट पेज पे कर लेते हैं। चलो आप बताओ इन दोनों में से किससे करें, चलो देखते हैं किससे किया जाए। इससे करते हैं ना, प्लस पॉजिटिव वाइब्स मिल रही है, चलो प्लस वाले से करते हैं।
तो इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं, इन दोनों में से, इन दोनों में से आप किसी से भी इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो क्या आएगा, क्वाड्रेटिक बनेगी, क्वाड्रेटिक को स्प्लिट कर लेना है, एक और आंसर आ जाएगा आपका, एक और जो, या तो आप एक काम कर सकते हो कि इन दोनों को मल्टीप्लाई करके इससे डिवाइड कर सकते हो, तो वो ज़्यादा ईजी हो जाएगा। पर नहीं, मैं थोड़ा सा आपको क्या करना है ना, देखो थोड़ा सा आप लोगों को टाइम अगर बचाना है तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करके इससे डिवाइड कर दो, पर मैं इससे करता हूँ। देखिए ये आपको ज़्यादा अच्छा लग रहा होगा तो इसी से कर लेता हूँ, कोई दिक्कत की बात नहीं, आ, थोड़ा लेंदी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। तो एक्स क्यूब अपॉन यहाँ पर एक्स कटा तो एक्स स्क्वायर आया यहाँ पर, तो ये हो जाएगा x cube plus two x square यहाँ पे नहीं है बच्चों, देखो यहाँ पे एक्स स्क्वायर नहीं है तो मैं यहाँ पे प्लस जीरो एक्स स्क्वायर लिख लेता हूँ, ठीक है। तो ये cube plus two x square, ठीक है, माइनस माइनस ये कैंसिल आउट, तो हो जाएगा minus two x square minus seven x minus six. तो यहाँ पे ये बचा minus two x square divided by x, तो ये हो जाएगा माइनस टू एक्स, तो ये होगा बच्चों minus two x square minus four x, ठीक है, ये प्लस ये प्लस ये कैंसिल आउट, तो ये हो जाएगा फाइव सिक्स सेवन, ये हो जाएगा minus three x minus six. तो फिर मैं इसको यहाँ पे किससे करूँ, माइनस थ्री से, minus three x upon x करूँगा, माइनस थ्री आ गया, ये हो जाएगा बच्चों minus three x minus six, है ना। तो मैं इसको प्लस, ये भी प्लस, पूरा कैंसिल आउट जीरो। तो देखिए बच्चों मेरे पे क्वाड्रेटिक बनी, वो है x square minus two x minus three. देखिए ये मेरे पे क्वाड्रेटिक बन गई बच्चों, ठीक है। अब इसको इसको स्प्लिट करूँगा तो देखो दो तो थे ही मेरे पे, इसको स्प्लिट करूँगा तो मेरे पे आंसर आ जाने वाला है। तो देखिए इसको सॉल्व कर लेता हूँ, थोड़ा लेंथी हो जाएगा पर कोई बात नहीं। इसको देखो दो दूसरे तरीके से भी मैं करूँगा अभी, ठीक है, इसको दो तरीके से करूँगा, पहले मैं आप इससे कर लो। तो देखिए अब इसको स्प्लिट कर देते हैं, x square minus two x minus three equals to zero, ठीक है। तो अब इसको यहाँ पे मैं स्प्लिट करने वाला हूँ, तो इसके फैक्टर्स निकालिए। तो इसके फैक्टर होंगे बच्चों x square plus x minus three x minus three equals to zero, x comma लिया x plus one minus three comma लिया एक्स प्लस वन, तो हो जाएगा x plus one x minus three और दूसरा क्या था एक्स प्लस टू। तो देखिए बच्चों ये मुझे गिवन था, ठीक है, क्वेश्चन में ये भी मुझे गिवन था, बस ये निकाला मैंने किससे, डिवाइड करके, ठीक है। तो मैंने देखो मैंने सिर्फ एक ही से डिवाइड किया, मैं उन दोनों को डिवाइड करके भी कर सकता था, वो मैं नेक्स्ट पेज पे करता हूँ, ठीक है। चलो तो बच्चों देखिए मैं इसको दूसरे मेथड से भी करता हूँ। देखो मैंने अभी इसी को इससे डिवाइड किया है ना, x प्लस टू को डिवाइड किया, क्वाड्रेटिक बनी, उसको स्प्लिट किया, आंसर आ गया। या आप ऐसे भी कर सकते हो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो और इसको डायरेक्ट इससे डिवाइड कर दो। देखिए ये भी मैं कर रहा हूँ, डायरेक्ट कर रहा हूँ, देखिए तो बच्चों देखिए अभी मैंने प्रीवियस वाले क्वेश्चन में क्या बताया, इसी क्वेश्चन में क्या बताया था कि मैंने डायरेक्ट इससे डिवाइड किया इसको तो क्वाड्रेटिक बनी, है ना, फिर मैंने उसको फर्दर सॉल्व किया। तो मैं एक काम कर सकता हूँ बच्चों, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके डायरेक्ट इससे डिवाइड कर दूंगा तो ऑब्वियस सी बात है, देखो ये स्क्वायर है, क्वाड्रेटिक बनेगी, ये क्यूबिक है। क्वाड्रेटिक को जब मैं क्यूबिक से डिवाइड करूंगा, देखो एक्स क्यूब एक्स स्क्वायर कटेगा तो एक एक्स बचेगा, तो वही फैक्टर मेरा आने वाला है। तो देखिए इसको सॉल्व कर लेता हूँ, ये भी काफ़ी इजी तरीका है वैसे तो। देखो जो आपका मन होता है ना आप उसी से क्या करो, ठीक है। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, इसको मैं दो बार लिख लेता हूँ, x plus two x plus two x minus three, तो ये हो जाएगा x square plus two x minus three x minus six. तो ये हो जाएगा बच्चों x square minus x minus six. तो ये मेरा मल्टीप्लाई करके आ गया, इससे मैं अब इसको डिवाइड कर देता हूँ। तो देखिए इसको डिवाइड कर देते हैं, तो देखिए मैं अब इसको डिवाइड कर लेता हूँ। यहाँ पे है एक्स क्यूब, यहाँ पे एक्स स्क्वायर कटेगा तो क्या आ रहा है, सिर्फ एक्स बचा, तो यहाँ पर एक्स लिख दूंगा, x into x square x cube x into minus x minus minus x square, ठीक है। अब यहाँ पे तो एक्स स्क्वायर है नहीं, तो मैं इसको यहाँ पे ना लिख के मैं यहाँ जीरो एक्स स्क्वायर लिख देता हूँ। यहाँ पे हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है। फिर हो जाएगा एक्स इंटू माइनस सिक्स, तो ये हो जाएगा माइनस सिक्स एक्स, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ये कंडीशन एक्स स्क्वायर है, इसको आगे ही रखना, ठीक है, पीछे मत रखना। मैं साइन चेंज करता हूँ, माइनस, ये हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा प्लस, तो ये देखिए ये पूरा कैंसिल आउट। इसको आगे ना लिखना, आप इसको आगे लिखना, एक्स स्क्वायर एक टर्म होती है भाई, स्क्वायर आगे आता है फिर एक्स बाद में आता है, क्यूब सबसे आगे आता है, ठीक है। तो इसको आगे लिखना, ये प्लस का है, तो एक्स स्क्वायर, अब इसको रखो तो ये हो जाएगा माइनस एक्स माइनस सिक्स, ठीक है। अब क्या है बच्चों देखिए, इस एक्स स्क्वायर, ये भी x square, x square upon x square cut जाएगा, आएगा कितना वन, तो ये होगा प्लस वन, तो ये हो जाएगा x square minus x minus six minus plus plus, ये सारा कैंसिल आउट जीरो आ गया। तो देखो मेरे पे क्या आ गया एक factor, last factor x plus one. तो देखिए कितना इजी था ये, है ना। तो देखिए ये कितना इजी है, है ना। तो आप जै-, जो आपका मन करे आप वैसे करो, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं, डरने की कोई ज़रूरत नहीं, ठीक है। चलो नेक्स्ट करते हैं।